Hello everyone, welcome to the student channel. और जैसा कि आप थंबनेल में देख चुके हैं कि RRB NTPC जब CBT1 का आंसर की आप देख लेंगे तो उसके बाद आपको क्या करना है, कौन-कौन सी चीज़ें आप ध्यान रखेंगे जिससे कि आपका जो है cbt2 में इसका आपको फ़ायदा मिलेगा और डेफिनेटली फ़ायदा मिलेगा। मैंने भी जो है एलपी में ऐसा किया था और सेम जो है CBT1 जो NTPC का CBT1 का answer key release हो जाएगा दो दिन बाद। तो उसके बाद जो है हमको क्या-क्या चीज़ें ध्यान देनी है उस विषय पे हम लोग जो है आज बात करने वाले हैं। सबसे पहले देखिए जो है दो चीज़ें नोटिफिकेशन आई हैं। एक तो फ़ी रिफंड करने का, जो लोग उस फॉर्म को नहीं फिल किए हैं वो लोग जल्दी से जल्दी फॉर्म फिल कर लें, जिससे कम से कम जो है कुछ फ़ी जो है आपका रिफंड हो जाएगा जो फॉर्म भरते हुए आपने सबमिट किया हुआ था। उन्हीं लोगों को ये फ़ायदा मिलेगा जिन लोगों ने cbt1 paper दिया हुआ था। तो cbt1 paper तो बहुत लोगों ने छोड़ा था। और दूसरा पॉइंट इसमें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि 16 तारीख को जो है नोटिफिकेशन आ चुका है कि 16 तारीख को आंसर किया जाएगा, आज मतलब कल नहीं परसों आ जाएगा। तो उसके बाद हम लोगों को क्या-क्या पॉइंट पे ध्यान देना है, कैसे जो है हम उसको पेपर को Analysis करना है, क्या-क्या चीज़ें हम कैसे जो है उसको रिवाइज करें, कैसे नोट्स बनाना है जिससे हमारा cbt2 में उसका फ़ायदा हो। तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि आ, कुछ अपना जो पेपर है, सबसे पहले आप लोग अपना पेपर जो है खुद कम से कम दो बार जो है उसको एनालाइज करिएगा। दो बार कहने का मतलब ज़्यादा से ज़्यादा बार कई बार भी हो जाता है, क्योंकि मैंने जब पेपर दिया था तो दो बार क्या, मैंने तो दो तीन बार, तीन बार, चार बार जो है उस पेपर को बार बार देखा था। सबसे पहले जो है आपको देखना है कि जो क्वेश्चन गलत है उसको आप लोग देख लीजिए, जो ऑब्जेक्शनल क्वेश्चन है उसको आप जो है सबमिट कर दीजिएगा, जो भी चार्ज होगा उसको। लेकिन जो भी ऑब्जेक्शनल क्वेश्चन है उसको कम से कम दो या तीन बार उसको solve करिएगा, गूगल से आप लोग देख लीजिएगा कम से कम कि क्या वो सही है। मैं ऐसा ना हो कि मैं आप गलत क्वेश्चन आपने गलत गलती किया है और फिर से आपने जो है उसको सबमिट कर दिया, पैसा भी आपका चला जाए। उसमें एक पॉइंट आपको ज़रूर ध्यान देना है जो एलपी में लोगों ने नोटिस नहीं किया था, मैंने भी शुरुआत में नोटिस नहीं किया था, लेकिन एक दो दिन बाद मैंने नोटिस किया तो वो क्वेश्चन गलत नहीं था। आपको क्वेश्चन का लैंग्वेज ज़रूर ध्यान देना है। अगर क्वेश्चन आपने हिंदी में पढ़ के जो है आंसर किया है और वो क्वेश्चन गलत कर दिया गया है तो एक बार उसको आप लोग इंग्लिश में पढ़ के ज़रूर solve करिएगा। मुझे लगता है कि ज़रूर जो है CBT1 के पेपर में किसी न किसी सेट में ऐसी गलती हुई होगी और इंग्लिश में लैंग्वेज कुछ अलग लिखा होगा, क्वेश्चन कुछ और पूछ रहा होगा, हिंदी में कुछ और पूछ रहा होगा। तो इंग्लिश को ही जो है रेलवे चाहे कोई भी एग्जाम है जनरली लिखा रहता है कि इंग्लिश लैंग्वेज को ही प्रेफर किया जाएगा। तो आप लोग इंग्लिश में एक बार solve करिएगा। अगर इंग्लिश के अनुसार अगर वो आंसर सही है जो रेलवे ने दिया है तो आप उस पर कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं कर सकते हैं। अगर आप करते भी हैं तो आपका पैसा जो है वो चला जाएगा, जो भी उस क्वेश्चन पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए जो चार्ज होगा। तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान दीजिएगा, जो भी आपने क्वेश्चन गलत किया होगा उसको एक बार इंग्लिश में ज़रूर देखिएगा, या फिर हो सकता है कोई डाटा हिंदी में अलग लिखा हो या फिर इंग्लिश में वो डाटा अलग लिखा हो, तो इंग्लिश वाले को ही जो है करेक्ट माना जाएगा। तो इस बात का ध्यान दीजिएगा जब भी आप ऑब्जेक्शन करिएगा अपने गलत क्वेश्चनों को लेकर के। उसके बाद से सबसे इम्पोर्टेंट क्या है आपको ध्यान देना है कि आपके पास अपना जो पेपर है वो तो आपके पास होगा ही होगा, उसके अलावा कम से कम आप कोशिश करिएगा कि कम से कम जो है नौ दस पेपर जो है आप कहीं से कलेक्ट कर लीजिए। वैसे तो कोई कोई भी अपना आंसर की का जो पेपर होता है वो किसी को जनरली देता नहीं है, लेकिन आपके जो फ्रेंड होंगे, जो जो लोग आपके जानने वाले होंगे, कम से कम पाँच छः लोग, सात लोग, जितना भी आपके पास हो सके उसका पेपर आप भी अपना पेपर उनको दे दीजिएगा। उसको जो है आप लोग एक दूसरे की मदद से जो है जो क्वेश्चन गलत होगा उसको आप लोग फिर से solve करिएगा। हो सकता है कि आपने जो गलती किया है किसी दूसरे को वो क्वेश्चन आ रहा हो, उससे मदद ले लीजिएगा, या फिर आप खुद जो है अकेले बैठ के जो है उसको solve करेंगे बुक की मदद से या फिर नेट इंटरनेट की मदद से, तो वो solve हो जाएगा। तो इस तरह से जो है एक दूसरे के हेल्प करके कम से कम जो है दस को पेपर कोशिश करिएगा कलेक्ट करने के लिए। जब आंसर किया जाएगा तो मैं खुद जो है कम से कम दस या बारह को पेपर जो है solve करूंगा और उसमें जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसकी मैं वीडियो सीरीज़ बनाऊंगा। तो आप लोग चैनल से ज़रूर जुड़े रहिएगा। जैसे मैंने एलपी में सी बी टी वन paper के जो पेपर आया था उसमें जो भी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे उसको मैंने solve कराया था। कुछ क्वेश्चन में जो लैंग्वेज में एरर था उसको भी मैंने जो है उसमें उस समय solve कराया था। तो हो सकता है इसमें भी जो है जो लैंग्वेज का एरर हो मैं उसको ज़रूर कल मतलब सर्च करूँगा, अगर होगा ऐसा तो मैं उसको ज़रूर आपके सामने लेकर के आऊँगा। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर आपने जो है एन टी पी सी के सी बी टी वन के कम से कम दस को क्वेश्चन पेपर solve कर लिए, देख लिए, तो आपके cbt2 में इसका हेल्प ज़रूर मिलेगा, क्योंकि आपको एग्जैक्ट पैटर्न जो है एन टी पी सी का पता चल जाएगा। हालांकि जो है cbt2 का जो पेपर है वो सी बी टी वन से थोड़ा सा डिफरेंट रहने वाला है, क्योंकि जो cbt2 में अलग अलग पोस्ट हैं, कुछ ग्रेजुएशन लेवल के हैं, कुछ डिप्लोमा लेवल पे हैं, कुछ ट्वेल्थ लेवल पे हैं। तो इससे क्या होगा कि पेपर में लेवल में अंतर तो होने वाला है। और सी बी टी वन से तो डेफिनेटली जो है टफ रहेगा cbt2, क्योंकि उस समय आपके पास जो है समय भी पर क्वेश्चन के हिसाब से कम रहने वाला है। अभी क्या है, आपने जो है सौ क्वेश्चन जो है नब्बे मिनट में दिया था, अभी क्या है उसके बाद से जो है नेक्स्ट पेपर में जो cbt2 होगा उसमें एक सौ बीस क्वेश्चन रहेगा और समय जो है आपका फिक्स रहेगा नब्बे मिनट ही। तो उसमें पर क्वेश्चन पे आपको समय जो है कम मिलने वाला है। तो जो लोग कम से कम अभी सत्तर क्वेश्चन से कम अटैम्प्ट, मतलब सत्तर परसेंट मैं बात कर रहा हूँ, सेवेंटी परसेंट से कम अटैम्प्ट आपका आ रहा है, तो आपको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। आपको इसको आपके आप आप अपने स्कोर को जो है इम्प्रूव करिए, आप कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन जो है solve करने की कोशिश करिए। ये सब जो है टेस्ट सीरीज solve करने से ही आएगा। और घर पे बैठेंगे, घर पे घर पे जो है क्या होता है कि पर्टिकुलर क्वेश्चन पे बिना टाइम के आप solve करते हैं तो हो सकता है कि एक मिनट दो मिनट में आप solve कर ले जाते हैं, तो आपको मतलब खुशी होती है कि solve कर लिया मैंने, लेकिन वो आपने ज़्यादा टाइम दिया तो उसका भी आपको ध्यान देना है कि टाइम आपको कम से कम यूज करना है, कम से कम जो है टाइम में ज़्यादा क्वेश्चन solve करना है। अब जो आंसर की आएगी उसमें करंट अफेयर के जो क्वेश्चन किसी के गलत हो जाते हैं या फिर किसी भी पेपर में करंट अफेयर्स क्वेश्चन गलत हैं, तो उस क्वेश्चन पे आपको ज़्यादा ध्यान देना की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो करंट अफेयर्स है वो चेंज हो जाएगा, करंट अफेयर सेम जो है रिपीट नहीं होता है। लेकिन साइंस का जो पोर्शन है उस पर ज़रूर ध्यान दीजिएगा कि वो क्वेश्चन रिपीट हो जाते हैं। और जो लोग एन टी पी सी का भी भरे हैं, Group D का भी भरे हैं, तो ये Group D में भी फ़ायदा करेगा। मुझे लगता है कि अब जो student हैं वो सेम लेवल के प्रिपरेशन कर रहे हैं और उनकी तैयारी भी उसी लेवल की है और स्कोर भी जो है Group D में भी अच्छा खासा स्कोर जा रहा है। तो जाहिर सी बात है paper का लेवल उन्नीस बीस का फ़र्क रहेगा, लेकिन मैथ के जो पोर्शन है वो नियर अबाउट कुछ क्वेश्चन जो आपको जो है सेम पैटर्न के दोनों में मिल देखने को मिल जाएंगे। तो जो लोग एनटीपीसी का सी बी टी वन का paper दे दिए हैं तो वो सी बी टी वन का paper जितना ज़्यादा Analysis उसका करेंगे, जितना ज़्यादा paper का, वो Group D के paper में भी उनको उतना ज़्यादा हेल्प मिलेगा। साइंस के पोर्शन को लेकर के, रीजनिंग का पोर्शन लेकर के या फिर मैथ्स का पोर्शन को लेकर के। तो जो क्वेश्चन आपको नहीं आता है, आपको ध्यान देना है एक बात और, कि जो क्वेश्चन आपको नहीं आता है, जो आपसे गलती होती है, उसी क्वेश्चन को बार बार रिपीट, मतलब उसी क्वेश्चन पे आपको फोकस करना है। अगर बार बार आप जो है जो क्वेश्चन solve कर ले रहे हैं उसी को बार बार रिवाइज कर रहे हैं, बार बार उसी को रिवाइज कर रहे हैं, तो आप में इंप्रूवमेंट कहाँ आएगा और आप ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कैसे कर पाएंगे। लोग कहते हैं मतलब टेस्ट सीरीज में नंबर नहीं बढ़ना है। नंबर न बढ़ने का कारण यही होता है कि बार बार आप जो है वही चीज़ें रिवाइज करते हैं जो आपको आ रहा है। जब भी आप टेस्ट सीरीज देते हैं, कोई पर्टिकुलर पोर्शन है जो आपका क्वेश्चन उसमें उसमें बार बार गलत होता है, तो आपको उसी पोर्शन पे ज़्यादा फोकस करना है कि उससे रिलेटेड क्वेश्चन आपका गलत ना हो। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं उसको आपके दिमाग से जो मतलब भूल जाता है, आपके आपको प्रेजेंट टाइम में उस समय paper के समय याद नहीं आता, उसको आपको लिख के रखना है। जो चीज़ आपको भूल जाती है उस पर आपको फोकस करना है, ना कि जो बार बार आपको याद है और आप अच्छा स्कोर उसमें करते हैं तो उसी को बार बार रिवाइज करने से आपका स्कोर इंप्रूव नहीं होगा। आप जितने पे हैं वो उतना तो आपका बना रहेगा। ये बात है। सबसे टफ टास्क इसमें यही है कि जितना भी सी बी टी वन का paper answer key आएगी तो आपको कलेक्ट करना है कम से कम दस paper जो है। आप कोशिश करिएगा, अपने दोस्तों से बात कर लीजिए अभी कि मेरा paper आप ले लीजिएगा और आप जो है अपना paper हमको प्रोवाइड करा दीजिएगा। जनरली लोग इसलिए नहीं देते हैं, कुछ लोग सोचते हैं कि आ, मेरा ये क्वेश्चन गलत हो गया है या फिर मैं उसको ये दूंगा तो वो देखेगा कि मेरा ये ऐसा आसान क्वेश्चन गलत हो गया या फिर मैं ये क्वेश्चन नहीं कर पाया या मेरा paper टफ था कि आसान था। इस आधार पे जो है लोग paper जो है एक दूसरे को शेयर जनरली नहीं करते हैं, लेकिन आप लोग अगर शेयर करेंगे एक दूसरे से तभी जो है आपका स्कोर अच्छा होगा और एग्जैक्ट जो इवैल्यू मतलब Analysis है जो paper का एनटीपीसी का वो आपको पता चल पाएगा। तो डेफिनेटली आप कोशिश करिएगा दस लोगों का paper जो है एटलीस्ट जो है कलेक्ट कर लीजिए। और मैं मैं जो है कम से कम दस पंद्रह paper कराऊंगा, वो उसमें जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे वही मैं कराऊंगा। ऐसा नहीं है कि मैं सारे क्वेश्चन कराऊंगा, सारे क्वेश्चन नहीं कराऊंगा। जो जो क्वेश्चन जो है उसमें लोगों ने गलत किए हैं, कहाँ उनसे गलती हो गई है, और जो क्वेश्चन सही भी किए हैं वो उसमें भी अच्छे अच्छे क्वेश्चन होते हैं जो अच्छे student जो उसको solve करते हैं, तो उन क्वेश्चनों को भी मैं solve करूंगा और उसको भी मैं वीडियो के माध्यम से आपके सामने लेकर के आऊँगा। तो आप लोग चैनल पे बने रहिए। और answer key दो दिन बाद आ रहा है तो जल्दी से जल्दी जो है उसको देख लीजिएगा और उसको कम से कम एक दो बार ज़रूर solve करिएगा। जो ऑब्जेक्शनल क्वेश्चन होगा उस पर ऑब्जेक्शन आप कर दीजिएगा, जो भी फ़ी उसका लगेगा आप उसमें सबमिट कर करके। और ऐसा क्वेश्चन ऐसा ना करिएगा कि आप जब लास्ट डेट होता है तभी जो आप आप ऑब्जेक्शन जो है करते हैं तो उस समय साइट इतना बिजी रहता है कि उसमें हो नहीं पाता है। तो आप लोग पहले ही एक दो दिन में समय काफ़ी उसमें उसमें दिया हुआ है। तो आप पहले ही दो दिन Analysis पूरा कर लीजिए और ऑब्जेक्शन के लिए भी टाइम बहुत पर्याप्त है। तो वो सब मैं बताऊंगा कैसे ऑब्जेक्शन भी करना है, वो इससे रिलेटेड भी मैं वीडियो बना दूंगा कैसे उसको सबमिट करना है। तो जो लोग चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिए और cbt2 के लिए प्रिपरेशन और बढ़ा दीजिए, क्योंकि अब पेपर जल्दी ही हो जाएगा और समय भी कम बचा है, सिलेबस भी ज़्यादा उसमें रहने वाला है, पेपर पहले जैसा आसान नहीं आने वाला है। मतलब जिस तरह से cbt1 था उस तरह से तो नहीं नहीं ही रहेगा और उससे थोड़ा सा टफ तो ज़रूर रहेगा। और जो लोग Instagram पे the student को फॉलो करना चाहते हैं तो आईडी है @thestudent.study, वहाँ पे आप पहुँच करके मतलब फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे आप मैसेज करेंगे तो अगर आपका क्वेश्चन जेन्युइन है और अच्छा क्वेश्चन है तो उसको रिप्लाई मैं ज़रूर देता हूँ। और अगर आप चाहें तो उससे रिलेटेड मैं वीडियो भी बना दूंगा। अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में उसको पूछ सकते हैं। Thank you, all the best.